इस प्यारे से दिन में आप सभी का स्वागत है इस अकाली बारी फ्रेंट्स और यहां के मुझे बहुत खुशी मिली वैसे मुटी विसर्चन हो चुका था बड़ कोई नहीं हम यहां तब पहुंचें और मैंने गेट के अंदर से हाथ गुजागर के थोड़ी सी विडियो ले ली इस जगह की है फ्रेंट्स अब मैं आ चुकी हूं काल का मंदीर परीसर में आप देखो कितने सारे लोग यहां पर आया हैं बहुत भी रह जिया और पता है आपको बहुत सारी चीज़े हैं मिल भी रही थी पूजा के चड़ावे की चीज़ और भी देख सारी चीज़ अगें जब हम यहां लोटस टेंपल पहुंचें फ्रेंट्स तो यहां भी दरवाज़ा बन था बट कोई नहीं पिछली काली बारी की तरह मैंने और यहां पर चड़क पूझा होगी है इस आप स्रील को तक लीफ देखर के भागम स्कीर को बंद कर तो यहीं जो और मी जबत बेड़िते घुक्त कर से को यह जो गुरू दिख रहे है औरेंज ड्रेस में तो यह क्या कर रहे हैं कि लोही की रॉड है उसे अपने एक गाल से दूसरे गाल के तरफ छेद करके वह आगे कर रहे हैं तो यह बहुत कठिन साथना होती है भगवान शीव के लिए अर्ट यह काफी भीड़ भी थी चारो तरफ से लोग देखी घेर रखा है वैसे में बता दो फ्रेंड्स यह जो चड़क पूझा है यह भोगता मेला का ही एक हिस्सा है और भोगता मेला जो है वह ज्ञाटन की खास मेला है जो की ज्ञा कर वासी है वह करते हैं या फिर यह कहा है ज़र सो फ्रेंट्स अब मैं आगे बढ़ूंगी क्योंकि मैं देख लिया यह सारी चीजे अब देखते हूं कि मैं आगे कहां जा रही हूं फ्रेंट्स मैं काफी थक चुकी हूं काश कि मुझे कुछ बैठने की जगह मिल जाए मैं थोड़ी बैठ जाओ वाँ जलो मुझे मिल गया फ्रेंट्स यह है लोटस टेंपल की बाउंटरी दूसरे साइड से तो मैं पर बैठने की जगह बनाई कही है फ्रेंट्स तो मैं थोड़ी तेर मेरे हजबन भी है तो हम दोनों है थोड़ी से क्या कहते हैं थोड़ी से रिस्ट कर लेत है यहां पर बैठके अब मैं आगी हूं फ्रेंट्स काल का मंदिर वैसे जो में मंदीर होती होती है न वहां कि मैं फोट नहीं ले सकती कि वीडियोनेली सकती कि वहाँ लावड नहीं है और यह वाली जो आप देखर आइह अन्से थोड़ी से बाहर में तो यहां भी मैंने ल मुझे काफी अच्छी लगी यहां वेवस्था हैं सारी चीज़े और यह रहे हमारे राम सिया लक्षमन सो फ्रेंट्स आज की यह प्यारी सी छोटी सी ब्लॉग खतम होती है पसंद आए तो लाइक कीजेगा सब्सक्राइब कीजेगा और शेयर भी कर दीजेगा बाबाए